Good morning students, I hope you all are well. So student, आज हम exercise 9.6, yes, chapter number 9 differential equation, तो एक्सरसाइज 9.6 करेंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है solve the differential equation d y by d x plus two y is equal to sine x. तो स्टूडेंट इस एक्सरसाइज के अंदर क्या है कि हम IntegratingFactor, IntegratingFactor का यूज़ करेंगे। अब उसमें कैसे पता चलेगा स्टूडेंट आपको? सबसे पहले तो आपने देखना है कि क्या ये जो इक्वेशन है this is in the form, ठीक है, कौन सी form, d y by d x okay plus p y is equal to q, क्या ये इस फॉर्म के अंदर है? तो आप देखें कि पहले d y by d x दिया हुआ है, फिर two y is equal to sine x, तो y से पहले क्या है कि टू है, ठीक है, और इक्वल में क्या है साइन एक्स, यानी कि ये दोनों टर्में आपकी x की फॉर्म में होंगी और बाकी जो है वो आपका d y by d x plus y, यानी कि इस तरह की जो फॉर्म है जैसे डिस्प्ले पर नज़र आ रहा है वो आपने देखनी है और बनानी है। कई बार क्या होगा कि आपको जैसे ये दे दिया x d y by d x plus x square y is equal to one, अब d y by d x से पहले x है तो आप जो कंप्लीट इक्वेशन है इसको x से डिवाइड कर देंगे तो ये आपके पास टर्म आ गई। अब आप देखें कि ये जो है d y by d x plus y is equal to q, तो कई बार क्या होता है कि हमें जो है उस इक्वेशन को जो दी हुई है उसको प्रॉपर फॉर्म में बनाना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इस इक्वेशन को प्रॉपर फॉर्म में बना लिया। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। तो अब हम इसमें कंपेयर कर लेंगे कि जो p है, where p is equal to two and q is equal to sine x, ठीक है। सबसे पहले आपने p और q की वैल्यू को निकाल लेना है। नेक्स्ट करना है स्टूडेंट हमने IntegratingFactor, IntegratingFactor हम निकालेंगे। इसका फार्मूला रहेगा e की power integration p d x. तो p की वैल्यू जो है वो है टू, ठीक है, तो, तो टू के साथ जस्ट हम वन मान सकते हैं, तो वन का इंटीग्रेशन जो होता है वो x होता है, तो e की पावर जो है वो टू एक्स, ये आ गया IntegratingFactor. फिर नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या है, the solution of the given differential equation is given by the relation. अब स्टूडेंट क्या है कि जो हमारा सोल्यूशन होगा वो क्या होगा, उसके लिए आपको एक इक्वेशन है वो याद रखनी पड़ेगी, y multiply में इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है, इज इक्वल टू इंटीग्रेशन जो q है उसको हम IntegratingFactors से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसका इंटीग्रेशन एंड प्लस में कांस्टेंट c। तो हमारे पास जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है वो क्या निकाला था हमने, e की पावर टू एक्स, तो उसको हम पुट कर देते हैं इज इक्वल टू जो q है स्टेटमेंट में आप देख चुके हैं साइन एक्स है इंटीग्रेटिंग फैक्टर e की power two x d x and plus में c। तो ये हमारा जो है स्टूडेंट क्या रहने वाला है आंसर। इसको मैं इक्वेशन नंबर वन नाम देता हूँ। अब यहाँ में हम क्या करते हैं कि ये जो इंटीग्रेशन है, now now integration sine x e की पावर टू एक्स, तो इसका इंटीग्रेशन निकाल लेते हैं हम और फिर हम उसकी वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे। ओके, तो अब यहाँ पर इंटीग्रेशन निकालने के लिए इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स मेथड लगेगा। तो I is equal to sine x को हमने पहले रखा, e की पावर टू एक्स का इंटीग्रेशन e की पावर टू एक्स अपॉन में टू, ओके, माइनस फिर जो साइन एक्स है इसका हम क्या लेते हैं डेरिवेटिव, जो u है पहली टर्म उसका हम डेरिवेटिव लेंगे और इनटू में इंटीग्रेशन e की power two x d x, और फिर ये जो कंप्लीट टर्म आएगी इसका हम बाद में इंटीग्रेशन ले लेंगे। तो साइन एक्स ई की पावर टू एक्स अपॉन में टू माइनस साइन एक्स का जो डेरिवेटिव होता है वो कोस एक्स होता है और ई की पावर टू एक्स का ई की power two x integration divided by two d x, ठीक है। तो ये हमने निकाल लिया। अब ये जो कोस एक्स और ई की टू एक्स है इसका हमें इंटीग्रेशन दोबारा से लेना पड़ेगा। तो दोबारा से लेने के लिए पहले तो मैं वन बाई टू को बाहर ले लेता हूँ, प्रॉपर वे में लिख लेता हूँ कोस एक्स को पहले, ई की टू एक्स को बाद में। देखिए कोस एक्स वही यू और ई की टू एक्स भी। देखिए यहाँ पर आ, मैंने आपको इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स में जो मेरा लास्ट चैप्टर था उसमें मैंने आपको समझाया था कि इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट में आईलेट रूल का यूज़ करते हैं। मैं एक बार आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ कि अगर आपके पास इनवर्स की टर्म है, लॉगरिथम है, एल्जेब्रिक है, ट्रिग्नोमेट्री है, एक्सपोनेंशियल है। तो हम क्या करेंगे, इस वे में चलेंगे, इनवर्स की टर्म पहले। अब जैसे यहाँ पर हमारे पास एक ट्रिग्नोमेट्री की टर्म है और एक एक्सपोनेंशियल की टर्म है, तो मैंने क्या किया, ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म को यू माना और एक्सपोनेंशियल वाली टर्म को वी, मतलब इस ऑर्डर में चलना है आईलेट रूल में, इनवर्स, लॉग, एल्जेब्रिक, ट्रिग्नोमेट्री और एक्सपोनेंशियल। ये नहीं कि आप ई की टर्म को पहले ले लेंगे, वो गलत हो जाएगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। सो साइन एक्स ई की पावर टू एक्स अपॉन में two minus one by two. अब यहाँ पर अगेन मैं इंटीग्रेटिंग बाई पार्ट लगा रहा हूँ, तो कोस एक्स ई की two x by two minus cos x का जो स्टूडेंट डेरिवेटिव होता है वो रहता है माइनस के साइन एक्स, तो माइनस के साइन एक्स हो गया। और ई की टू एक्स का ई की टू एक्स बाय में टू एंड डी एक्स। अब ये कंप्लीट ब्रैकेट थी स्टूडेंट, तो मैंने यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज कर दी। अब नेक्स्ट क्या रहेगा हमारे पास, साइन एक्स ई की पावर टू एक्स बाय में टू, ये जो माइनस वन बाई टू है ये मल्टीप्लाई हो गया अंदर one by four cos x e की power two x, okay, and minus minus, ठीक है, एक माइनस का साइन तो यहाँ पर नज़र आ रहा है, एक माइनस का यहाँ पर और एक माइनस का यहाँ पर, तो थ्री माइनस के साइन हो गए हैं, तो overall minus one by two sine x e की टू एक्स डी एक्स, तो ये हमारे पास टर्म आ गई, ठीक है स्टूडेंट। और एक जो वन बाई टू था वो आगे था, तो वो भी इससे मल्टीप्लाई हो गया, तो टोटल हो गया वन बाई फोर नीचे। So I is equal to sine x e की टू एक्स अपॉन में two plus one by four cos x e की two x minus one by four. अब ये student integration sine x e की टू एक्स है, इसको मैं आई नाम दे देता हूँ क्योंकि हम आई लेकर चले थे। Minus one by four I left में चला गया, तो I plus one by four I is equal to sine x e की टू एक्स अपॉन में two plus one by four cos x e की टू एक्स, ओके। तो आई और I LCM लेकर फाइव आई अपॉन में फोर हो गए। तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, एलसीएम ले लेता हूँ इनका। तो यहाँ पर ऊपर जो था यहाँ माइनस का साइन था, तो मैं साइन को चेंज कर लेता हूँ, ठीक है, साइन चेंज रहेगा। अब मैं यहाँ पर एलसीएम ले लेता हूँ, तो फोर जो है वो तो आ, क्या होगा, एलसीएम में आ जाएगा। तो टू साइन एक्स ई की टू एक्स माइनस में cos x e की टू एक्स, ठीक है। तो आई जो है, आई की वैल्यू हम निकाल लेते हैं, ई की टू एक्स ऊपर कॉमन आ गया, ब्रैकेट में two sine x minus cos x, four से फोर कैंसिल हो जाएंगे और फाइव जो है उधर जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो इक्वेशन नंबर वन थी, इक्वेशन नंबर वन बिकम्स, तो वहाँ पर क्या था हमारे पास student, y integrating factor e की two x is equal to, और जो आई था, आई हम निकाल चुके हैं, ई की two x two sine x minus cos x bracket बंद अपॉन में फाइव प्लस में सी। तो ये मैंने इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दिया। ई की टू एक्स जो है उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो ये तो कैंसिल हो गया, तो one by five two sine x minus cos x plus c, c के साथ हो गया ई की माइनस टू एक्स। तो ये हमने डिफरेंशियल इक्वेशन को स्टूडेंट क्या किया, सोल्व कर दिया। मैं इसको एक बार स्टार्टिंग से रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले तो आपने इक्वेशन देखनी है कि इक्वेशन आपकी इस फॉर्म में होगी तभी फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, तभी फॉर्मूला लगेगा। तो आपने पहले चेक कर लेना है कि वो वेरिएबल सेपरेबल है, होमोजीनियस है या IntegratingFactors वाली टर्म है। तो IntegratingFactors वाली टर्म्स बन गई यहाँ पर, तो y से पहले जो p है उसका यूज़ करके IntegratingFactors निकाल लिया आपने, ओके। तो अब जो इक्वेशन है उसका फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, y is equal to integrating factor is equal to q multiply integrating factor. तो q की स्टूडेंट वैल्यू रख दी आपने और IntegratingFactors, तो ये इंटीग्रेशन निकाल के आपने क्या करना है, जो इक्वेशन नंबर वन है इसी में ही आप वैल्यू को पुट कर देंगे। तो y की y और x की फॉर्म में आपकी जो है इक्वेशन सोल्व होकर आ जाएगी। तो उम्मीद है आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। बड़े ही आराम से और प्यार से मैंने आपको समझाया है। तो इसकी जो एक्सरसाइज है 9.6, इसकी आपने क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। तो खूब प्रैक्टिस करें, मेहनत करें, माता पिता का नाम रोशन करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, जय माता दी।